Hello guys, welcome to Quant Study. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपको डेली वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं आने वाले JK BANK exam के लिए। तो गाइस, इस लेक्चर में आज हम करेंगे SIMPLIFICATION की ट्रिक्स, बेसिकली मल्टीप्लिकेशन। जो मल्टीप्लिकेशन की जो ट्रिक्स होंगी, नॉर्मल ट्रिक्स होंगी, कुछ भी इसमें ऐसा नहीं होगा, कॉम्प्लिकेट नहीं होगा इस वीडियो में। और इससे पहले मैंने नंबर सीरीज़ के कुछ पार्ट बताए हैं, नंबर सीरीज़ के कुछ लेक्चर्स, आप उन्हें देखिए। मैंने बिल्कुल बेसिक से नंबर सीरीज़ के क्वेश्चंस करवाए हैं, बेसिक से मॉडरेट लेवल के, और नंबर सीरीज़ की आगे भी वीडियोस आती रहेंगी। जो जो मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगते हैं नंबर सीरीज़ के, जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, मैं वो क्वेश्चंस आपको करवाता रहूँगा नंबर सीरीज़ में। तो इसमें गाइस हम क्या करेंगे, देखिए जो मल्टीप्लिकेशन होगा उसमें हम single digit, two digit, three digit, miscellaneous. तो सिंगल डिजिट में देखिए, जैसे मैंने इस वीडियो में किया हुआ है, eight into seven, nine into eleven, eight into four, five into six, ये तो हमें पता होता है, ये वाली चीज़ें हमें पता हैं, क्योंकि अगर आपको इसमें दिक्कत है फिर आपके लिए दिक्कत होगी एग्ज़ाम में, क्योंकि फिर आप SIMPLIFICATION के क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। SIMPLIFICATION के क्वेश्चन में आपको मैं ये एक्सपेक्ट करूँगा आपसे कि आपको ये चीज़ें पता होंगी। अगर इन चीज़ों में भी दिक्कत है तब आपके लिए दिक्कत ज़्यादा होगी। पहले फिर आप इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस कीजिए, माइंड में कीजिए इन चीज़ों को, ना कि लिख के, क्योंकि गाइस देखिए बीस मिनट ही होंगे थर्टी फाइव क्वेश्चंस करने के लिए प्री में। तो थर्टी फाइव क्वेश्चंस अगर बीस मिनट में करने हैं तो कुछ चीज़ें तो ऐसी होनी चाहिए ना जो हम, अगर आप पेन उठाओगे उसको लिखोगे पेज पे तो वो time ही तो जा रहा है ना। तो अगर आप इसको माइंड में कर लोगे, अगर आपको ये देख के चीज़ें पता लग रही हैं, अगर आप seven into eight direct fifty six लिख रहे हो तो आप time सेव कर रहे हो ना। अगर आप इसको सेवन इंटू एट याद करोगे, एट सेवन इंटू फोर ये होता है, फाइव सिक्स सेवन, तो ये आपके लिए time वेस्ट होगा। तो इसलिए पहले इस पर ज़्यादा फोकस कीजिए। अगर आपको ये चीज़ें आती हैं तो फिर आप ये वीडियो को अच्छे से देखिए, क्योंकि मैं आपको आगे बताऊंगा जो डबल डिजिट की जो हमारे पास मिथ बना होता है कि डबल डिजिट में ऐसा होता है, डबल डिजिट की मुश्किल होते हैं, वो भी आप बहुत ईजिली कर सकते हो, उसमें भी कोई time वेस्ट नहीं होता है। तो <clears throat> देखिए यहाँ पे nine into nine eighty one, यहाँ तक तो आपको कर फाइव इंटू सिक्स थर्टी, ये तो नॉर्मल था। अब आती है ट्वेल्व इंटू थ्री, जब एक सिंगल हो एक डबल हो, वो भी हम कर लेते हैं। जब सिंगल हो और डबल हो वो भी हम डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन से कर लेते हैं। देखिए आप ट्वेल्व इंटू थ्री को क्या करोगे, सिक्स थ्री, जिस बच्चे को टेबल आते हैं वो तो डायरेक्ट कर देगा ना, ट्वेल्व इंटू थ्री थर्टी सिक्स। अगर आपको नहीं आ रहा है तो ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री ज़ा सिक्स थर्टी सिक्स, तो ये भी हो सकता है। अब सपोज ट्वेल्व इंटू एट है, वो भी आपका हो जाएगा सिक्सटीन और नाइन नाइन्टी सिक्स, ये भी आप कर सकते हो ईजिली। अगर यहाँ पे फिफ्टीन इंटू एट दिया है, एट फाइव ज़ा forty, eight into one eight plus four one twenty, तो ये भी बन सकता है वन ट्वेंटी। देखिए दिक्कत कहाँ आती है, जब जब डबल डिजिट हो जाती है। डबल दिक्कत भी नहीं, बट वहाँ पे हमें time नहीं लगाना है। डबल डिजिट में हम time नहीं लगाना चाह, time नहीं लगाना हमें पेपर में उस मल्टीप्लिकेशन को करने में, क्योंकि अगर आप ऐसे करोगे डबल डिजिट में, सपोज आपको मैंने दिया हुआ है ट्वेल्व इंटू इलेवन, तो अगर आप इसको ऐसे बनाओगे ट्वेल्व, फिर यहाँ पे फिर से वन थर्टी टू। ये नहीं करना है अब, ये छोड़ दीजिए, अब ये चीज़ नहीं करनी है, ये time ले रहा है। तो अगर आपको ये चीज़ पता है ट्वेल्व इंटू इलेवन, देखिए इसको किस तरीके से कर सकते हैं हम। एक तो मेरे पास ऑप्शन होगा यहाँ पे ट्वेल्व टेन प्लस वन का, ये आपको time कंज्यूमिंग लगेगा, बट ये वाला स्टेप भी आप कट कर दोगे जब आप प्रैक्टिस कर लोगे इस चीज़ की। तो वन ट्वेंटी प्लस ट्वेल्व, तो ये कितना हुआ वन थर्टी टू। तो मैंने क्या किया, जो इलेवन था मेरे पास, इलेवन को मैंने टेन प्लस वन में कर दिया, तो अब मेरे पास यहाँ पे क्या बच गया वन ट्वेंटी प्लस ट्वेल्व, तो यहाँ पे बन गया वन थर्टी टू। इस चीज़ को अगर हम दूसरे वाले मेथड से वो कर, जो बेसिक करते हैं तो वो क्रॉस वगैरह करना पड़ता है उसमें। अब जिस बच्चे को स्क्वायर्स आते होंगे, अब मैं बताता हूँ स्क्वायर से भी कैसे कर सकते हैं इसको। इलेवन था, यहाँ पे इलेवन प्लस वन ये भी तो हो सकता था ना। अगर मैंने ट्वेल्व को डिस्ट्रीब्यूट कर लिया तो यहाँ पहले ट्वेल्व इलेवन को किया, मैं ट्वेल्व को भी तो कर सकता हूँ। इलेवन इंटू इलेवन क्या होता है वन ट्वेंटी वन प्लस इलेवन कितना हुआ वन थर्टी टू, तो ये भी हो सकता है। ट्वेल्व इंटू इलेवन को देखिए, ट्वेल्व इंटू इलेवन, अब जिस बच्चे को टेबल्स आते होंगे, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, इलेवन वन ज़ा इलेवन और टू थर्टीन, ये भी हो गया। तो ये वन थर्टी टू ऐसे ही बन गया। तो आपको आपकी कमांड है जिस चीज़ पे, अगर आपको टेबल्स आ रहे हैं, इलेवन का पता है, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, इलेवन वन ज़ा इलेवन और टू थर्टीन, अगर आपकी इस पे कमांड है तो इस पे कीजिए। अगर आपको वो वाला मेथड आ रहा है ट्वेल्व टेन प्लस वन तो इस पे कीजिए। अगर स्क्वायर से पता लग रहा है तो इससे कीजिए, बट आपको time सेव करना है इस चीज़ को करने में। ये तो ईजी क्वेश्चन था, तो ये आपको कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी। बट कभी-कभी हमारे पास थोड़ी सी लेंदी कैलकुलेशंस होती हैं, तो उसमें आपको देखिए मैं आगे बताऊंगा क्या करना है। जैसे इसमें दिया हुआ है सिक्सटीन इंटू थर्टीन, अब देखिए सिक्सटीन इंटू थर्टीन कैसे होगा, सिक्सटीन इंटू थर्टीन, तो ये है मेरे पास सिक्सटीन इंटू थर्टीन। तो मैंने आपको क्या बताया, सिक्सटीन यहाँ पे क्या होगा टेन प्लस थ्री। और देखिए मैं छोटा नंबर इसलिए कर रहा हूँ, पहले मैंने छोटे नंबर को इलेवन में लिया था, यहाँ पे थ्री को लिया था, क्योंकि देखिए सिक्सटीन इंटू थ्री करना मेरे लिए आसान होगा। अगर मैं थर्टीन को ऐसे करूँगा, थर्टीन टेन प्लस सिक्स, तो थर्टीन इंटू सिक्स लंबा है ना, तो सिक्स को मुझे जाना पड़ेगा, फिर आपको उसको फिर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे सिक्सटीन इंटू थर्टीन में सिक्सटीन को एज इट इज़ रहने दे रहा हूँ, टेन प्लस थ्री कर, करूँगा यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या हुआ वन सिक्सटी फोर्टी एट ऐड हुआ, तो ये क्या हुआ टू ज़ीरो एट, ठीक है टू ज़ीरो एट। अब देखिए अगर अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन करूँगा, मैं इस स्टेप को भी नहीं लिखूंगा, तो आपका देखिए डायरेक्ट आपको सिर्फ एडिशन करना पड़ेगा। ध्यान से देखना आप, नेक्स्ट है जैसे इसमें फोर्टीन इंटू सेवन, तो सेवनटीन इंटू फोर्टीन या फोर्टीन इंटू सेवन, तो मैंने आपको क्या बताया सेवन, तो आपको पता है कि एक बार इसको टेन लिखना पड़ेगा, एक बार फोर, ठीक है। तो ये जब आप चार पाँच क्वेश्चन करोगे अपने आप आएगा, तो सेवनटीन वन सेवेंटी और seventeen into four sixty eight, तो ये कितना हुआ टू थर्टी एट। क्या किया मैंने, seventeen into ten one seventy, seventeen into four कितना होता है सिक्सटी एट। तो देखिए आपका डायरेक्ट आंसर आ गया। अब इसी चीज़ को जैसे अगला वाला क्वेश्चन है एटीन इंटू नाइनटीन। अब देखिए एटीन इंटू नाइनटीन है, एटीन इंटू नाइनटीन को मैं आपको दो तीन तरीके से बताऊंगा। एटीन इंटू नाइनटीन, एक तो आप इसको वैसे कर सकते हैं जो नॉर्मल मैंने मेथड बताया। अब देखिए अगर मैं एटीन, एटीन प्लस वन करता हूँ तो आपको एटीन, और मैंने बोला था स्क्वायर्स लर्न करने हैं, तो एटीन इंटू एटीन क्या होता है three twenty four plus eighteen कितना हुआ थ्री फोर्टी टू। तो यहाँ पे अगर मुझे स्क्वायर्स पता था इसका एटीन इंटू एटीन, तो मुझे मेरे पास डायरेक्ट आंसर था थ्री ट्वेंटी फोर और प्लस एटीन। तो मुझे इस क्वेश्चन में कितना time लगेगा, यहाँ पे क्या लिखा था एटीन इंटू नाइनटीन, तो इसमें कितना time लगेगा मुझे पता है ये एटीन प्लस वन बनेगा, तो eighteen into eighteen three twenty four plus eighteen three forty two, तो कितना time लगा मुश्किल से तीन या चार सेकेंड। तो ये क्वेश्चन अगर आपको स्क्वायर पता था इस क्वेश्चन में तो आप डायरेक्ट कर सकते थे। अगर मैं आपको ये चीज़ दूँ ट्वेल्व इंटू थर्टीन, तो आप क्या करोगे इसमें, देखिए ट्वेल्व होगा, ट्वेल्व प्लस वन होगा, तो आपको ट्वेल्व का स्क्वायर नहीं पता, one forty four plus twelve कितना होगा one fifty six, four two six, four one five और one, twelve into twelve one forty four और उसमें कितना ऐड करना पड़ेगा वन। तो आगे अगर मैं कोई भी स्क्वायर लेता हूँ, सपोज मैं लेता हूँ सेवनटीन इंटू एटीन, तो सेवनटीन इंटू सेवनटीन कितना होगा two eighty nine plus seventeen, तो ये कितना होगा थ्री ज़ीरो सिक्स। तो देखिए जो स्क्वायर्स के पास नंबर होंगे उनको ज़्यादा ईजिली कर, उनको आप ज़्यादा ईजिली कर सकते हो। सपोज यहाँ पे मेरे पास दिया हुआ है twenty one into twenty two, तो ट्वेंटी वन का स्क्वायर फोर फोर्टी वन और उसमें एक और ऐड करना पड़ेगा, तो ये कितना बना टू सिक्स फोर, तो कितना बना ये फोर सिक्सटी टू। अगर आप इसको दूसरे मेथड से करेंगे ऐसे ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे क्या करना पड़ता मुझे ट्वेंटी प्लस टू, तो क्या बना ये फोर ट्वेंटी, क्योंकि twenty one into two forty two और ज़ीरो तो ऐसे ही लगाना पड़ेगा, तो यहाँ पे भी कितना फोर्टी टू। तो देखिए इसमें भी क्या बना फोर सिक्सटी टू। तो दोनों मेथड से फोर सिक्सटी टू आता है। अगर आपको स्क्वायर, स्क्वायर वाले स्क्वायर्स अच्छे से आते हैं तो आप स्क्वायर से कीजिए इसको, अगर नहीं आ रहे हैं स्क्वायर तो ये बेसिक तो है ही हमारे पास। अगर आप थोड़े से क्वेश्चन करोगे तो ये वाला स्टेप भी आप नहीं लिखना पड़ेगा, डायरेक्ट लिखोगे twenty one into twenty four twenty और फोर्टी टू फिर से, तो ये क्या बना फोर सिक्सटी टू।
अब यहाँ पे दिया हुआ है नाइनटीन इंटू ट्वेंटी वन। अब देखिए ये डबल डिजिट के मैंने आपको एग्जाम्पल दिए हैं। अब यहाँ पे सपोज़ मुझे दिया हो ट्वेंटी नाइन इंटू ट्वेल्व, तो ये आपको थोड़ा लगेगा कि ये कैसा है ट्वेंटी नाइन इंटू ट्वेल्व। तो देखिए मुझे यहाँ पे पता है, एक तो मुझे ट्वेंटी नाइन को टेन से इंटू करना पड़ेगा। तो देखिए कोई भी चीज़ टेन से इंटू होगी तो क्या होगा, टू, उसके एंड में ज़ीरो आएगा, और ट्वेंटी नाइन इंटू टू आप कर सकते हो आराम से फिफ्टी एट। तो ये आंसर कितना बना, थ्री फोर्टी एट। अब मैं आपको वो वाला स्टेप नहीं लिख के बताऊंगा कि टेन प्लस टू करके, क्योंकि जो भी छोटा नंबर होगा उसको आप टेन के साथ ऐड कर दोगे। अगर यहाँ पे ट्वेंटी टू होता तो मैं क्या ऐड करता, ट्वेंटी प्लस टू, ठीक है। तो ट्वेंटी प्लस टू एक बारी वो टू के साथ होता, ट्वेंटी के साथ एक बारी टू के साथ। अगर यहाँ पे मुझे ऐसे दिया हो थर्टी नाइन इंटू थर्टीन, तो देखिए बहुत बड़ा आपको नंबर लगेगा कि ये क्या कैसा नंबर है। तो देखिए थर्टी नाइन को, इसको मैं आपको दो तीन तरीके से बताता हूँ। Thirty nine ten plus three है ना, तो thirty nine ten plus three क्या होगा, thirty nine into ten plus three, तो थर्टी नाइन इंटू टेन क्या होगा, थ्री नाइन्टी। अब थर्टी नाइन इंटू थ्री तो कर ही सकते हो ना, वन वन सेवन, तो वन वन सेवन कितना हुआ, सेवन फाइव ज़ीरो सेवन। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ, फाइव ज़ीरो सेवन। वेल मल्टीप्लिकेशन आपको कोई डायरेक्ट नहीं पूछेगा, बट मल्टीप्लिकेशन अगर आपकी अच्छी होगी तो आप SIMPLIFICATION के क्वेश्चन में मल्टीप्लिकेशन आएगी आपको, तो स्क्वायर्स अच्छे होंगे तो वहाँ यूज़ आएगा, उसमें आएगा, क्वाड्रेटिक में भी आप यूज़ कर सकते हो फैक्टर्स बनाने में, उसके बाद आप नंबर सीरीज़ में भी आ सकता है, डीआई में भी यूज़ कर सकते हो। कभी कभार हमारे परसेंटेज के क्वेश्चन दिए होते हैं, वहाँ पे थोड़ा यूज़ करना पड़ता है, अरिथमेटिक में भी यूज़ कर सकते हो। तो मल्टीप्लिकेशन ऐसी चीज़ है जो आपको पूरे पेपर में हेल्प करेगी। उसके बाद है यहाँ पे जैसे मैंने फिफ्टीन इंटू सिक्सटीन दिया हुआ है, तो क्या करोगे फिफ्टीन इंटू सिक्सटीन में, एक तो फिफ्टीन टेन प्लस सिक्स कर सकते हो, है ना, बट यहाँ पे मैंने बताया फिफ्टीन इंटू सिक्सटीन, तो ये नंबर पास में है ना, तो इसका मतलब स्क्वायर हो सकता है ये। तो फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन आपको पता है कितना होता है, two twenty five plus fifteen कितना बना, टू फोर्टी। तो ये हुआ एक। तो इसमें जो भी चीज़ें थी वो मैंने आपको बताई, टू डिजिट को आप कैसे करोगे। अब देखिए नेक्स्ट है यहाँ पे एक थ्री डिजिट का मिथ। थ्री डिजिट में क्या कैसे किया हुआ, देखिए थ्री डिजिट भी हम ऐसे ही करेंगे, थ्री डिजिट में भी कोई अलग मेथड यूज़ नहीं होगा। थ्री डिजिट भी ऐसे, जैसे यहाँ पे दिया two forty two into twelve, तो टू फोर्टी टू इंटू ट्वेल्व, तो मैंने आपको क्या बताया, देखिए अगर मैं यहाँ पे टू फोर्टी को ब्रेक क्यों नहीं कर रहा हूँ, टू फोर्टी को अगर मैं ब्रेक करने लगा तो टू फोर्टी कैसे आएगा, two hundred plus forty plus two, और ये कितनी लंबी कैलकुलेशन होगी मेरे लिए। तो जो नंबर छोटा होगा उसी को हम ब्रेक करते हैं, जो छोटा नंबर है उस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, उसी को ब्रेक करते हैं। देखिए कैसे, टू फोर्टी टू इंटू ट्वेल्व, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, टेन प्लस टू है ना, तो आप सीधे अगर आपको थोड़ा अभी भी डिफिकल्टी होगी तो आप टेन प्लस टू लिख देना, तो क्या आएगा टू फोर टू ज़ीरो, और टू से जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूँगा फोर एट फोर, तो यहाँ पे four ten nine two, two nine zero four. तो आपको वो नहीं करना पड़ा, जैसे हम टू फोर ऐसे वन से करते टू फोर टू, यहाँ पे क्रॉस लगाते, फिर फिर से करते फोर एट फोर, फिर इसको ऐड करते, तो वो चीज़ नहीं करनी है यहाँ पे अब। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है जैसे one forty four into sixteen, तो देखिए one forty four into sixteen में क्या होगा, one forty four into sixteen, तो वन यहाँ पे क्या बनेगा ये टेन प्लस सिक्स, तो वन फोर फोर ज़ीरो। अब सिक्स को इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और टू ट्वेंटी सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स और two eight, four ten two three zero four. तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर हुआ टू थ्री ज़ीरो फोर। नेक्स्ट है one eighty one into fourteen, तो one eighty one into fourteen, तो वन इंटू वन फोर्टीन क्या होगा, one eighty one into fourteen, तो फोर्टीन को कैसे लिखना है, टेन और फोर से वन टेन क्या बनेगा ये, अब फोर वन ज़ा फोर, फोर एट ज़ा थर्टी टू और seven, four three five two, two five three four. अब देखिए वन एट्टी वन सपोज आपको टेबल्स आ, आते हैं, फोर्टीन का टेबल आपको पता है, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, एक फोर्टीन एट ज़ा वन वन टू, तो इसमें मैं ये एक ऐड करना पड़ेगा, ये थ्री, और ये वाला कहाँ जाएगा, आगे वाली टर्म में जाएगा, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन और प्लस इलेवन ट्वेंटी फाइव। जिनको टेबल्स आते हैं, जिनको अच्छे से टेबल आता है फोर्टीन का, वो ये वाला मेथड करना, वो आपको वो दूसरा वाला जो स्टेप है वो भी नहीं करने पड़ेंगे। फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, तो इसका वन आया, फोर्टीन एट ज़ा वन वन टू, तो यहाँ इसके साथ ऐड हुआ तो ये थ्री बना, उसके बाद थ्री बना, यहाँ पे मैंने लिख दिया, तो इलेवन ये वाला जो बच जाएगा ये आगे वाली टर्म में ऐड होगा, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन प्लस ट्वेंटी फाइव। तो गाइस ये हम सिंगल डिजिट में ये चीज़ करते थे। अगर मुझे यहाँ पे फोर्टी फोर इंटू सेवन दिया तो हम क्या करते थे, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और टू थर्टी। तो ज़रूरी नहीं है मैं डायरेक्ट सेवन से ही करूँ, अगर मुझे सेवनटीन दिया होता यहाँ पे तब भी मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। देखिए कैसे, सेवनटीन फोर ज़ा सिक्सटी एट, कितना बचा सिक्स, सेवनटीन फोर ज़ा sixty eight plus six seventy four. तो ये क्या हुआ, इसको हम डबल वाले को भी यूज़ कर सकते हैं अगर हमें टेबल्स आते हैं उसके। तो तो नेक्स्ट करते हैं अब, यहाँ पे दिया हुआ one sixty nine into eleven. तो देखिए जब भी कोई नंबर इलेवन के साथ मल्टीप्लाई हो वो सबसे ईजी होगा। देखिए इलेवन में क्या करना पड़ेगा, वन सिक्स नाइन जीरो और वन के साथ करना पड़ेगा फिर से वन सिक्स नाइन, तो nine five eight two eight five nine, क्योंकि एक बारी तो टेन के साथ किया तो फिर फिर से वन के साथ डायरेक्ट लिख दूंगा मैं।
अब यहाँ पे दिया हुआ जैसे 143 फोर्टी थ्री इंटू फिफ्टीन, तो ये 143 फोर्टी थ्री इंटू फिफ्टीन भी हमारे पास काफ़ी इजी नंबर होता है एक। तो यहाँ पे देखिए 10 के साथ किया तो 1430। अब देखिए यहाँ तो आप इसको 5 के साथ कीजिए, ठीक है, तो ये क्या बनेगा, ये बना, ठीक है, तो 5 4 1 2 2 1 4 5। अगर आपको ये चीज़ भी नहीं करनी है तो ये आपका स्टेप, ये वाला स्टेप यूज़ नहीं होगा 5 वाला। देखिए कैसे 143 फोर्टी थ्री इंटू टेन करो ये आता है। अगर मुझे 143 को 5 के साथ मल्टीप्लाई करना है तो देखिए 5 का मतलब क्या हुआ, टेन बाई टू। फाइव का मतलब यही हुआ ना टेन बाई टू। तो इसका मतलब जो मैंने 10 के साथ किया था अगर मैं इसका हाफ लिख दूँ तो वो भी यही आएगा। वो भी कैसे, 143 फोर्टी थ्री इंटू फिफ्टीन था, तो मैंने क्या किया पहले जब 10 के साथ किया 1430, ठीक है। अब मैं जब इसको 5 के साथ करूँगा तो 5 के साथ कैसे करूँगा, या तो मैं डायरेक्ट कर सकता हूँ इसको, नहीं तो मैं इसको हाफ भी तो कर सकता हूँ ना। जो 5 है वो ऐसे लिख सकते हैं ना उसको हम टेन बाई टू, तो इसका मतलब वो हाफ हुआ 10 का, तो इसी चीज़ को मैं हाफ करके लिख दूंगा अगर तो, तो वो भी इसके साथ ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हुआ 2145। अब यहाँ पे जैसे दिया हुआ one twenty nine into twenty nine, तो देखिए one twenty nine into twenty nine, ये एक लंबा आपको बड़ी टर्म दिख रही होगी one twenty nine into twenty nine. तो अब मैं अगर यहाँ से गया ट्वेंटी प्लस नाइन करके तो मुझे 9 के साथ मल्टीप्लाई करने का पड़ेगा, वो एक बड़ा डिजिट होगा। तो मैं क्या कर, करूँगा यहाँ पे वन ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन था ना, तो मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ थर्टी माइनस वन ट्वेंटी नाइन को एडिशन तो कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन भी तो लिख सकते हैं ना। तो one twenty nine into three आपको करना आ जाएगा, ठीक है। अब उसमें से कितना माइनस करना है, वन, वन ट्वेंटी नाइन, तो कीजिए 3741। तो अगर हम इसको ऐड करके देखते हैं तो हमारा यही रिजल्ट आता है। तो क्या किया इसमें हमने, जब one twenty nine into twenty nine दिया था तो मुझे एडिशन में ज़्यादा time लगना था अगर मैं इसको ट्वेंटी प्लस नाइन करके करता, क्योंकि 9 के साथ जब मल्टीप्लाई करना पड़ता तो कितना बड़ा डिजिट बनना था वो। तो इसलिए मैंने क्या किया, स्मार्ट अप्रोच आप यूज़ करो अपनी, उसी चीज़ को थर्टी माइनस वन लिख दिया मैंने। तो थर्टी माइनस वन से क्या हुआ, मेरी कैलकुलेशन एक तो यहाँ पे छोटी बढ़ गई और सेकंड स्टेप में कैलकुलेशन बची ही नहीं। पहले ऐड कर रहे थे तो इसी चीज़ को अब सब्ट्रैक्ट करना बस यहाँ पे। तो ऐसा मैं एक और क्वेश्चन करवाता हूँ, जैसे वन फोर टू इंटू नाइनटीन दिया हुआ है सपोज। तो देखिए अगर टेन प्लस नाइनटीन करेंगे तो 9 को इसके साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, इसको ट्वेंटी माइनस वन के साथ करते हैं। तो one forty two into twenty क्या होगा, फोर एट टू ज़ीरो, है ना। अब उसमें से कितना सब्ट्रैक्ट करना है, वन फोर्टी टू, तो वो तो हो जाएगा इजीली सब्ट्रैक्ट।
तो ये आपके पास ये भी एक मेथड है, अगर नंबर ज़ीरो के आसपास हैं, जैसे ट्वेंटी के आसपास था वो थर्टी के पास था, तो हमने क्या किया, वहाँ पे सब्ट्रैक्शन कर दी, क्योंकि ट्वेंटी से पहले है ना। अगर यहाँ पे मेरे पास ट्वेल्व हो तो वहाँ पे मैं ट्वेंटी माइनस ऐसे करूँ एट, तो वो बेवकूफ़ी हुई। क्योंकि बेवकूफ़ी क्यों, क्योंकि एक बार मुझे उसको टेन ट्वेंटी के साथ करना पड़ेगा, टू एट के साथ अलग। तो वहाँ पे जब भी नंबर्स यहाँ पे ट्वेंटी नाइन हो, थर्टी नाइन हो, फोर्टी नाइन हो, तो उसके आगे वाले से सब्ट्रैक्ट कर दो। जब भी नंबर ऐसे हो बारह, पंद्रह, इवन की फोर्टीन, थर्टीन, तो आप क्या करो उसको इस वे में करो, ten plus two, ten plus five. Even twenty two दिया हो तो उसको क्या करो, twenty plus two, twenty three दिया हो तो ट्वेंटी प्लस थ्री। तो ये दो एग्जाम्पल और दी हुई है मैंने, यहाँ पे मैंने किया हुआ है। या तो मैं वन सिक्सटी सेवन को करता हूँ फोर फोर्टी प्लस एट से, और, और एक और स्टेप किया था फिफ्टी माइनस टू। मुझे फिफ्टी माइनस टू इसलिए अच्छा लगा क्योंकि मुझे यहाँ पे फाइव, फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ा और टू से, वहाँ पे मुझे फोर से भी करना पड़ता और एट से अलग, तो वो लंबी कैलकुलेशन पड़ती। जैसे वन, ये लेक्चर काफ़ी लंबा लगेगा, बट ये जो मल्टीप्लिकेशन का जो भी मुझे पता था कि मल्टीप्लिकेशन जो मैं अप्रोच खुद यूज़ करता हूँ एग्ज़ाम में, जब मल्टीप्लिकेशन के क्वेश्चन SIMPLIFICATION में यूज़ करना पड़ता मुझे, तो ये मुझे काफ़ी हेल्पफुल होती हैं और आई होप आपको भी काफ़ी हेल्प करेगा ये आने वाले एग्ज़ाम में। और इस लेक्चर के रिगार्डिंग जो भी क्वेरीज होंगी आपकी, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हमें अदर हैंडल्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, INSTAGRAM पे, TELEGRAM पे। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you.